के वीडियो में हम यहाँ पर ट्रांजिस्टर के ऊपर में बात करेंगे। ये बी सी फाइव फोर जो ट्रांजिस्टर होता है इसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो इसमें होता क्या ना है कि काफ़ी काफ़ी सारे लोग यहाँ पर जो है कि इसमें सर्किट में काम करते हैं, सर्किट में या फिर रिपेयरिंग में। तो खास करके ये उनके लिए है जो भी यहाँ पर रिपेयरिंग का काम करते हैं या फिर छोटा मोटा सर्किट या कोई भी चीज़ सर्किट प्रोजेक्ट बनाते हैं, तो उसके लिए खास करके, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसमें हम इंफॉर्मेशन वीडियो आपको देने वाले हैं, इसमें आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि B C five four transistor सभी लोग यहाँ पर जानते हैं कि ये एक एन पी एन ट्रांजिस्टर है। तो मान के चलिए एन पी एन या फिर पी एन पी या जो भी हो, कोई सा भी ट्रांजिस्टर है या फिर मॉस्फेट हो, किस तरीके से काम करता है वो सारा कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो अभी फिलहाल के लिए इसमें ट्रांजिस्टर पे ही बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद उम्मीद है कि आपको दूसरा वीडियो यहाँ पर देखने के लिए जरूरत नहीं पड़ेगा, जो कि सारा कुछ इसमें हम यहाँ पर आपको बताएंगे किस तरीके से काम करता है। काफ़ी सारे लोग ये भी कहते हैं, जो कि एक भाई का कमेंट भी है कि यह सिर्फ नेगेटिव पे काम करता है या पॉजिटिव पे। तो इससे पहले भी हमने यहाँ पर बताया था, ये जो ट्रांजिस्टर है या कोई सा भी ट्रांजिस्टर है, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों पर काम करता है। किस तरीका से काम करता है वो आगे वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए डायरेक्ट वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने ट्रांजिस्टर ले लिया है और यहाँ पर आपको समझाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर बता दें कि ये जो है कि मेरे हाथ में अभी कौन सा है। तो यहाँ पर आपको शायद यहाँ पर नंबर दिखता होगा। ये मेरे पास B C five four transistor है जो कि एन चैनल का है, यानी एन पी एन का है, और एक पी एन पी भी होता है। तो सबसे पहले तो हम ये चीज़ समझेंगे यहाँ पर कि एन पी एन और पी एन पी ये यूज क्यों किया जाता है, यानी कि किस लिए किया जाता है। क्योंकि आपके भी मन में यहाँ पर सवाल आता होगा कि यहाँ पर ट्रांजिस्टर एक एन पी एन होता है, एक पी एन पी होता है, तो वो किस लिए होता है, एन पी एन किस तरीके से काम करता है, पी एन पी किस तरीके से काम करता है। जैसा कि एक भाई का यहाँ पर कमेंट है कि एन पी एन ट्रांजिस्टर जो है कि किस तरीके से काम करता है, क्या वो नेगेटिव पे करता है या पॉजिटिव पे करता है, क्योंकि वो कंफ्यूज इसमें है कि किसी किसी सर्किट में वो देख रहे हैं कि एन पी एन ट्रांजिस्टर को कभी पॉजिटिव में यहाँ पर काम में लिया जा रहा है, कभी नेगेटिव में लिया जा रहा है। तो ये काम किस तरीका से कर रहा है, ये रियल तरीका मतलब क्या है, रियलिटी इसका क्या है, ये नेगेटिव में काम करने वाला है या फिर पॉजिटिव में। तो इसमें आपको आपको क्लियर बता देंगे, इसमें आपको बिल्कुल भी यहाँ पर आपके भाषा में यहाँ पर समझाने का हम पूरा कोशिश करेंगे कि ये किस तरीका से काम करता है। देखिए, देखा जाए तो आप एक एन पी एन ट्रांजिस्टर ले लीजिए या फिर पी एन पी ले लीजिए, उसमें आप दोनों तरफ से जो है ना नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों में आप इसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर सवाल आ रहा है कि फिर एनपी और पीएनपी का जरूरत ही क्यों पड़ता है, तो जरूरत इसलिए पड़ता है, वो चीज़ आप समझ लीजिए। जैसा कि मान लीजिए कहीं कहीं पे हम लोग का क्या होता है ना कि जो सप्लाई होता है उस सप्लाई में ये जो बेस का पॉइंट है ना, अगर ये मान लीजिए आपके पास एनपीएन है तो इसके में बेस में आपको पॉजिटिव चाहिए होता है। इसमें ये मतलब नहीं रखता है कि इधर से जैसे कि आपको ये क्लियर आपको बताएंगे, पहले एनपीएन और पीएनपी को हम यहाँ पर क्लियर करते हैं, ठीक है। तो जैसा कि ये एनपीएन है तो इसको ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर बेस में पॉजिटिव का जरूरत पड़ता है, क्योंकि ये एनपीएन है, एनपीएन। तो एनपीएन क्या हो गया, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, एन और एन नेगेटिव और बीच में जो है कि पी, तो यह पॉजिटिव में चल जाता है। तो इसको जो है कि बीच में यानी कि इसको ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर पॉजिटिव सप्लाई रजिस्टर का थ्रू जो हम लोग देते हैं इसमें जरूरत पड़ता है इसको ऑपरेट यानी कि ऑन करने के लिए। कोई भी सप्लाई आप इसमें दे रहे हैं तो इसको ऑन करने के लिए यहाँ पर पॉजिटिव का जरूरत पड़ता है।
अब मान लीजिए कि इसी तरीका से दिखता है पीएनपी भी, तो पीएनपी का भी उसी तरीका से है, कलेक्टर बेस इमीटर सेम फंडा उसमें भी है। तो उसमें अब क्या होता है कि उसमें जो बेस का पॉइंट होता है ना, ये बेस, तो बेस में उसका नेगेटिव चाहिए, क्योंकि अगर मान लीजिए आप अगर पीएनपी यूज कर रहे हैं या किसी सर्किट में पीएनपी लगा है तो आपको वहां पर बेस के पॉइंट पे पॉजिटिव आपको कभी भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। पॉजिटिव आपको शायद मिलेगा तो इसको ऑफ करने के लिए, क्योंकि ऑन करने के लिए नहीं, क्योंकि जो है पी चैनल का जो होता है यहाँ पर पीएनपी, वो यहाँ पर नेगेटिव पे काम करेगा, क्योंकि पीएनपी ये हो गया पीएनपी, यानी कि पी और यहाँ पी, यानी पॉजिटिव और पॉजिटिव और बीच में नेगेटिव आ जा रहा है। तो पी चैनल का ये होता है नेगेटिव और एन चैनल का होता है पॉजिटिव। तो ये तो आपको क्लियर हो गया कि पी चैनल और एन चैनल यानी पी एन पी एन और पी एन पी क्यों यहाँ पर यूज किया जाता है। तो भंडा यही है इसका कि कहीं से भी हम लोग को सप्लाई मिलता है, कहीं से नेगेटिव में अगर यूज करना रहता है तो हम लोग यहाँ पर जो है कि एन पी एन पी का हम लोग यूज करते हैं, और जब यहाँ पर हम लोग को पॉजिटिव में यूज करना रहता है तो यहाँ पर बेस में हम लोग को क्या देना पड़ेगा, नेगेटिव, ठीक है, नेगेटिव पॉजिटिव, बस इस तरीका से यहाँ पर काम करता है। अब यहाँ पर रह गया कि इसका आउटपुट का काम किस तरीका से करता है। तो जैसा कि ये एनपीएन है, तो एनपीएन में अभी ये मान लीजिए कि ये कलेक्टर है, कलेक्टर है, बेस है, इमीटर है। तो अभी हम क्या करेंगे कि अगर इसके इमीटर पे हम इसका नेगेटिव देते हैं सप्लाई और यहाँ से हम आउटपुट लेते हैं, वैसे तो यहाँ पर आपको एलईडी यहाँ पर जला के दिखाएंगे किस तरीके से करके दिखाएंगे दोनों तरफ से, तभी आपको जो है कि समझ में आएगा। तो यहाँ पर जैसे ही नेगेटिव देते हैं और इस साइड से हम नेगेटिव आउटपुट लेते हैं, जैसा कि देखिए ये एलईडी है, तो इससे अगर हम यहाँ पर एलईडी में दे देते हैं डायरेक्ट यहाँ पर इसमें, और यहाँ पर नेगेटिव हमको चाहिए, ये पॉजिटिव चाहिए तो पॉजिटिव हमने दे दिया। अब पॉजिटिव से ही हमको एक रजिस्टर लगा के इसके बेस पर देना पड़ेगा, तब जाके ये चालू होगा, क्योंकि यहाँ से नेगेटिव दे दिया और एक यहाँ पर पॉजिटिव हमने दे दिया एक एलईडी पे, और यहाँ से जो आउटपुट निकला इसको भी हमने जोड़ दिया। फिर भी जो है कि ये नहीं जलता है, क्योंकि किसी भी सप्लाई में या सर्किट में इसी तरीका से काम करता है, फिर भी ये नहीं जलेगा। क्यों नहीं जलेगा? क्योंकि इसको बेस में है जो पॉजिटिव इसको जरूरत पड़ेगा। जैसा कि एनपीएन है, अगर यहाँ पर पीएनपी होता तो इसके बेस पर नेगेटिव की जरूरत पड़ता। अब चलिए इसको तो हमने यहाँ पर दिया क्या, नेगेटिव दिया। अब मान लीजिए इसी ट्रांजिस्टर को हमको यहाँ पर जो है कि पॉजिटिव में यूज करना है, तब कैसे करेंगे? तो यहाँ पर फर्क सिर्फ चेंजिंग आ जाता है इधर और उधर का। अब आपका पॉजिटिव में अगर यूज करना है तो ये आपको इमीटर का पॉइंट छोड़ करके यहाँ पर आप इनपुट नहीं दे करके पॉजिटिव आप इसके कलेक्टर पर दे दीजिए। कलेक्टर पर जब यहाँ पर पॉजिटिव दे दीजिएगा तो इसका यहाँ से होते हुए ये पॉजिटिव आउट इधर से करेगा, यानी कि नेगेटिव इधर दीजिएगा तो आउट इधर करेगा, और यहाँ पर अगर पॉजिटिव दीजिएगा तो पॉजिटिव इधर में आउट कर जाएगा, ठीक है।
और बेस का जो फंडा है वो सेम रहेगा, क्योंकि ये NPN है। ये चीज़ आपको पहले ध्यान देना है, हमने पहले ही आपको बताया। NPN जब भी ऑपरेट होएगा तो बेस पे ही, बेस से ही पकड़ाता है कौन सा NPN है कौन PNP है, बाकी और किसी चीज़ से आप इसको नहीं समझ सकते हैं। तो बेस में सिर्फ डिफरेंट करता है। तो ये NPN है तो हमको बेस पे पॉजिटिव चाहिए, इसको चाहे नेगेटिव से हम ऑपरेट करा लें, इस साइड से या इस साइड से पॉजिटिव से, बेस पर है तो हमको यहाँ पर ऑपरेट करने के लिए पॉजिटिव ही चाहिए। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया, किसी भी सर्किट में या किसी भी चीज़ में रिमोट रिपेयरिंग करते हैं या फिर और भी कोई सर्किट वगैरह बनाते हैं तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया कि ये किस तरीके से काम करता है बेस के थ्रू। चलिए यहाँ पर आप करके दिखाते हैं, तब आपको यहाँ पर क्लियर समझ में आएगा। जैसा कि चलिए आपके हिसाब से सबसे पहला नंबर यहाँ पर अभी इसको हम नेगेटिव में यूज करेंगे, ठीक है। तो ये मेरे पास एलईडी है, एलईडी में आप देख सकते हैं ये इसका पॉजिटिव है, ये इसका नेगेटिव है। तो चलिए हम क्या करते हैं, आपको यहाँ पर समझाने के लिए कुछ इस तरीका से हम इसको जोड़ लेते हैं, तभी जो है कि यहाँ पर आपको क्लियर यहाँ पर समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर समझाना भी जरूरी है। ये आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि ये जो है कि काम आखिर किस तरीका से कर रहा है। तो जैसा कि यहाँ पर हम जोड़ लिए हैं इसका नेगेटिव, अभी हमको क्या करना पड़ेगा, बेस पर हमको एक <clears throat> रजिस्टर हमको यहाँ पर लगा देना है। चलिए एक रजिस्टर हम यहाँ पर लगा देते हैं, ये वन के का रजिस्टर हम यहाँ पर ले रहे हैं। चलिए एक रजिस्टर हमने यहाँ पर लगा दिया है। अभी हमने यहाँ पर कोई भी जोड़ा नहीं है, इस बिल्कुल भी अलग है। तो हम क्या करेंगे, अपने जो सप्लाई यहाँ पर ले लेंगे, चाहे आप यहाँ पर 12 वोल्ट ले लीजिए या फिर आप यहाँ जितना वोल्ट आपको यहाँ पर लेना है 5 वोल्ट ले लीजिए, जो भी आप ले लीजिए। तो चलिए यहाँ पर हम 6 वोल्ट 8 वोल्ट कुछ इस तरीका से हम यहाँ पर ले लेते हैं। और इसका जो नेगेटिव है, इसका जो नेगेटिव है हम यहाँ पर लगा देते हैं, और ये रहा इसका पॉजिटिव। तो पॉजिटिव हम कहाँ दे देंगे, डायरेक्ट यहाँ पर इसके एलईडी पर। तो एलईडी पर तो हम इसका दे दिया, अभी भी जो है कि ये एलईडी नहीं जल रहा है। क्यों नहीं जल रहा है, क्योंकि ये NPN transistor है, यहाँ पर इसके इमीटर पर हमने यहाँ पर दे दिया है नेगेटिव, और ये इधर से आउट करेगा यहाँ पर एलईडी पर, लेकिन बेस इसका खाली है। तो बेस को जैसे ही यहाँ पर अटैच करेंगे इसके पॉजिटिव के साथ, इसके साथ हमको इसमें ये हाथ से टच करके जल जा रहा है, इसको चलिए अटैच करते हैं। देखिए एलईडी जो है कि यहाँ पर जल जाता है, ठीक है। ये देखिए इसको यहाँ पॉजिटिव मिला तो जल गया। अब चलिए यहाँ पर एक चीज़ और भी आपको हम दिखाने का कोशिश करते हैं। अब मान लीजिए इसको हम यहाँ पर नेगेटिव देते हैं, ठीक है, पॉजिटिव तो अभी हमने दे दिया, अब नेगेटिव देते हैं यहाँ से। तो देखिए ये नेगेटिव में जो है कि नहीं जल रहा, वो सिर्फ चिमटा ठिकाने से हल्का जल रहा है, लेकिन यहाँ पर जब हम इसको दे रहे हैं तो ये नहीं जल रहा है, ये देख सकते हैं। देखिए ये टच सही से नहीं हो पा रहा है दोस्तों, आपको हम दिखाने का कोशिश करते हैं।
एक मिनट, अच्छे तरीका से यहाँ पर हम ठेकाते हैं इसको। ये देखिए, ये नेगेटिव में जैसे ही यहाँ पर पूरा अच्छे तरीका से इसको टच करते हैं तो ये बंद हो जाता है। ये सिर्फ चिमटा से जल रहा है, ये आपको ऐसा नहीं लगे कि ये नेगेटिव में भी जल रहा है पॉजिटिव में भी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये इस जब भी जलेगा तो ये यहाँ से जलेगा, ये देखिए यहाँ से जलेगा ये। तो ये तो आपको समझ में आ गया। अब चलिए इसको पॉजिटिव में हम इसको यूज में लेते हैं। तो पॉजिटिव में यूज में लेने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इस साइड में हमने नेगेटिव दिया था अभी, अब इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं, इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। चलिए इसको हमने हटा दिया। अब हम क्या करेंगे कि एलईडी का पॉजिटिव आप देख सकते हैं इस साइड में आपको दिख रहा होगा, तो ये मेरा रहा पॉजिटिव। तब यहाँ पर हम इसको जोड़ लेते हैं इस तरीका से। पॉजिटिव अब हमको कहाँ जोड़ना है, अगर इसको हमको पॉजिटिव पे यूज करना है तो जो इमीटर वाला पॉइंट है वहाँ पर हमको पॉजिटिव, यानी कि आउटपुट में जो भी हम यूज करेंगे उसका पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको दिखता होगा एलईडी का पॉजिटिव हमने यहाँ पर इमीटर पे जोड़ दिया है। अब क्या करेंगे कि एलईडी पे हम यहाँ पर नेगेटिव दे देंगे, क्योंकि एलईडी पे यहाँ पर नेगेटिव देना है, और इसके कलेक्टर पॉइंट पे हमको क्या करना है, पॉजिटिव देना है। कलेक्टर पे हमने पॉजिटिव दे दिया। अब देखिए ये नहीं जल रहा है, क्यों नहीं जल रहा है, क्योंकि अभी यहाँ पर बेस खाली है। तो बेस पे क्या चाहिए, ये हमने सिर्फ इस साइड में पलटा है, जैसा कि हमने वीडियो में बताया। अभी इसको चाहिए यहाँ पर सिर्फ पॉजिटिव चाहिए। चल के इसको हम अटैच करते हैं इस तरीका से। ये देखिए ये यहाँ पर जल जाता है। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया कि करंट आप चाहे इस साइड से इस साइड ले लीजिए या फिर इस साइड से इस साइड ले लीजिए। ये अगर NPN है तो यहाँ पर आपको बेस पर पॉजिटिव ही चाहिए, अगर ये PNP है तो यहाँ पर बेस पे आपको नेगेटिव चाहिए। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया है। जैसा कि यहाँ पर देखिए इसको हम ये हाथ दे रहे हैं तो टच से ही जल रहा है, हाथ से भी ये जल जाता है, लेकिन ये कंटिन्यू नहीं रहेगा। जैसे ही पकड़िएगा जल जाएगा और जैसे ही छोड़िएगा ये बंद हो जाएगा। वैसे आपको यहाँ पर ब्लिंकिंग करता हुआ दिख रहा है, लेकिन ये ब्लिंक नहीं कर रहा है, ये डायरेक्ट जल रहा है। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गया। अगर ये NPN है तो सप्लाई आप किधरों से भी ले लीजिए, NPN है तो आपको यहाँ पर नेगेटिव से इस तरीका से आउटपुट इधर निकलेगा और पॉजिटिव है तो इधर निकलेगा। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। बेस पे सिर्फ फर्क पड़ता है एनपी और PNP, ये चीज़ आपको दिमाग में अच्छे तरीका से हटाना है। अगर ये NPN है तो यहाँ पर बेस चला जाएगा पॉजिटिव पर, अगर ये PNP है तो इसका बेस चला जाएगा नेगेटिव पे। एक चीज़ आप ध्यान लीजिए, NPN, ये ध्यान देना है, NPN तो P कहाँ आ रहा है, बेस पर, NPN तो बेस जो होता है वहाँ से डिफरेंट करता है। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको नहीं समझ में आया है, कोई ऐसा बात हमसे चूक हो गया है, आपको नहीं समझ में आया है, तो आप कमेंट कर सकते हैं, उस पर रिप्लाई हम जरूर देने की कोशिश करेंगे। और रिप्लाई सभी का देते हैं, लेकिन हाँ रिप्लाई भी देंगे तो भाई एक एक करके ही ना देंगे, सबका एक बार तो नहीं दे सकते हैं। और बाकी आप सभी भाई से यही रिक्वेस्ट रहेगा, अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर से करके जाया कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पर वीडियो देखते हैं लाइक नहीं करते हैं। भाई एक लाइक तो कर दिया कीजिए। और बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल पर यहाँ सब्सक्राइब करके चल जाया कीजिए, ताकि यहाँ पर अगले वीडियो जब भी यहाँ पर अपलोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।